हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे ऋतु परिवर्तन क्या होता है और क्यों होता है, मौसम क्यों बदलता है और किस लिए बदलता है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। आप जानते होंगे मेरे दोस्तों कि कभी हम देखते हैं कि सर्दी होने लगती है, ठीक है, कभी बहुत गर्म हो जाता है और कभी क्या बारिश होने लगती है। इसी को हम कहते हैं ऋतुओं का परिवर्तन, यानी मौसम का बदलना, वेदर चेंजिंग। इसके बारे में हम इस पार्ट में जानेंगे कि ऋतु परिवर्तन क्यों होता है, क्या कारण है ऋतु परिवर्तन होने के। चलिए फिर शुरू करते हैं। पृथ्वी के अक्ष का झुकाव। पृथ्वी के अक्ष का झुकाव वर्ष भर एक ही ओर होता है। पृथ्वी के अक्ष का झुकाव वर्ष भर एक ही ओर होता है। पृथ्वी के अक्ष के झुकाव और सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने के कारण ही ऋतु परिवर्तन होता है। पहली बात हमने क्या जानी, पृथ्वी के अक्ष का झुकाव वर्ष भर एक ही ओर होता है। साल भर एक ही ओर पृथ्वी हमारी झुकी रहती है। कैसे झुकी रहती है? अपनी धुरी पर झुकी हुई होती है। कितना झुकती है? साढ़े तेईस डिग्री अक्ष पर पृथ्वी हमारी झुकी होती है। तो यही बता रहे हैं कि पृथ्वी के अक्ष का झुकाव वर्ष भर एक ही ओर होता है। पृथ्वी के अक्ष के झुकाव और सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने के कारण ही ऋतु परिवर्तन होता है। इतनी बात समझ गए। अब एक नोट करने वाली पॉइंट की बात यह है, यदि पृथ्वी अपने अक्ष पर ना झुकी होती तो परिक्रमा गति करने के बावजूद भी, परिक्रमण गति करने के बावजूद भी, ठीक है, सूर्य के चारों ओर घूमने के बावजूद भी ऋतु परिवर्तन नहीं होता। वर्ष भर रात और दिन बारह-बारह घंटे के होते हैं, यानी जो हमारा दिन है ये भी बारह घंटे का होता है और रात भी बारह घंटे की होती। जबकि अभी हम ये देखते हैं क्या कि कभी तो सर्दियों में क्या होता है, रातें लंबी हो जाती हैं और दिन छोटे हो जाते हैं। इसी तरह से गर्मियों में क्या देखते हैं, रातें छोटी होती हैं और दिन बड़े हो जाते हैं। तो अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई ना होती तो हमारे दिन और रात भी बराबर होते और मौसम भी एक जैसा होता। चलिए कैसे इसको हम जानते हैं। देखिए, ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये पृथ्वी का जानते हैं क्या है, हमने मान लिया कि पृथ्वी का ये मध्य भाग है और ये पृथ्वी का लंब है, ठीक है, 90 डिग्री का कोण बनाती है और पृथ्वी अपने लंब से, ठीक है, कितना झुकी है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। इसका ये कोण साढ़े तेईस डिग्री का है और इसका ये वाला कोण साढ़े छाछठ डिग्री का है। ठीक है, ये बात समझ में आई। तो यही बता रहे हैं कि अगर पृथ्वी अपने अक्ष से, ये इसका अक्ष है, झुकी ना होती तो क्या होता, तो मौसम में परिवर्तन नहीं होता, ऋतुओं में परिवर्तन नहीं होता, सामान्य ऋतु होती और दिन और रात भी क्या होते हैं, इनका पीरियड टाइम भी एक समान होता, इक्वल होता। और ये हमारा सूर्य है, ठीक है, तो सूर्य की किरणें क्या होती हैं, पृथ्वी पे सीधे पड़ रही हैं। कहाँ पे, भूमध्य रेखा पे। ये पृथ्वी का जानते हैं क्या है, कर्क अक्षांश है, या इसे हम कर्क रेखा भी कहते हैं। और नीचे ये मकर अक्षांश है या मकर रेखा वृत्त कहते हैं। ये दोनों ही भूमध्य रेखा से कितनी दूरी पे होते हैं, साढ़े तेईस डिग्री उत्तर की तरफ और मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण की तरफ स्थित होती है। ठीक है, ये दोनों ही अक्षांश, एक होता है उत्तर की तरफ साढ़े तेईस डिग्री और एक होता है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण की तरफ। आप खुद सोचिए, अगर सूर्य की किरणें सदैव एक सीध समान पे पड़ती तो क्या होता है, तो हर जगह प्रकाश जो है बराबर मात्रा में होता। ठीक है, यहाँ पे क्या है, सूर्य की किरणें उत्तर ध्रुवों पर तिरछी पड़ती हैं। ठीक है, जहाँ पे दिन जल्दी घट जाते हैं और रात क्या होती है, लंबी होती है इस सिचुएशन में। और जहाँ पे क्या होते हैं, बिल्कुल सीधे पड़ती हैं, वहाँ पे क्या होता है, हमको गर्मी भी मिलती है बराबर मात्रा में और दिन भी हमारे क्या होते हैं, ठीक ठाक होते हैं। तो ये जो कारण था इसको हमने बताया और विद फिगर भी समझाया। तो दोस्तों आपको बहुत आसानी से बात समझ में आ रही होगी, एक बार और हम रिपीट कर देते हैं। पृथ्वी के अक्ष का झुकाव, पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कितना है, साढ़े तेईस डिग्री एंगल का है, ठीक है ना। झुकाव वर्ष भर एक ही ओर रहता है। पृथ्वी के अक्ष के झुकाव और सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने के कारण ऋतु में परिवर्तन होता है।
नोट करने वाली बात क्या है, यदि पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी ना होती, ठीक है, तो परिक्रमण गति करने के बावजूद भी ऋतु परिवर्तन नहीं होता। ऋतु में कोई भी चेंजमेंट नहीं होता। वर्ष भर रात और दिन भी बारह-बारह घंटे के होते हैं। ठीक है दोस्तों, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपके एक दोस्त की तो मदद हो सके कम से कम। धन्यवाद।